दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम सिगाची इंडस्ट्रीज़ के बारे में चर्चा करेंगे। आज इसका IPO ओपन हो चुका है और तीन दिन तक रहेगा। क्या लॉट साइज़ है, क्या प्राइस है, वो सारी चीज़ें हम जानेंगे। कब इसकी लिस्टिंग होनी है वो भी जानेंगे, किस प्रकार के फाइनेंशियल्स हैं और हमें क्या करना चाहिए। देखिए, आईपीओस तो बहुत सारे ओपन हैं, लेकिन हमने सिगाची को इसलिए सेलेक्ट किया हुआ है क्योंकि ऐसा लगता है कि कुछ कंपनियों को हमें IPO में लिस्टिंग के बाद भी अगर हमें अलॉटमेंट लग जाता है तो रखना चाहिए। अगर उनके फाइनेंशियल्स, उनके प्रोडक्ट्स, उनका मैनेजमेंट अच्छा है तो लंबी अवधि में अच्छा खासा पैसा बना के देते हैं। हाँ, यदि लिस्टिंग गेन में भी अगर कोई आके निकल जाना चाहता है तो वो निकल सकता है, बट लिस्टिंग गेन निर्भर करता है पूरे बाज़ार पे, मिलेगा या नहीं मिलेगा वो पूरे बाज़ार के माहौल पे निर्भर होता है। ठीक है, तो सिगाची इंडस्ट्रीज़ के अगर हम देखते हैं प्रोडक्ट्स, तो बेसिकली अगर देखें तो एफएमसीजी कैटेगरी के लिए जो प्रोडक्ट्स बनाती है, कुछ केमिकल्स बनाती है, और जिस इंडस्ट्रीज़ इंडस्ट्रीज़ में अगर आ जाते हैं, फार्मास्यूटिकल्स हो गया, फूड एंड न्यूट्रास्यूटिकल्स हो गया, कॉस्मेटिक्स हो गया, केमिकल हो गया। ठीक है, फार्मास्यूटिकल्स में अगर देखें, pre formulated excipients, high functionally excipients, thickness stabilizers, binders, lubricants, carrier, super disintegrants. Food and nutraceuticals में nutraceuticals, formulations, ready to use additives, stabilizers, dietary fibre. Cosmetics में skin care, hair care, toiletry और केमिकल इंडस्ट्रीज़ में ग्लोसेल, कोटसेल, इस प्रकार के जो है इनके प्रोडक्ट्स हैं। अब कंपनी के यदि हम फाइनेंशियल्स देखें किस प्रकार के पिछले तीन सालों में परफॉर्मेंस रही है कि मार्च 19, 20 और 21, ठीक है। और इस तरीके से अगर हम टोटल इनकम देखते हैं तो 2019 में 131 करोड़ का था, जो कि बढ़ के अगले वर्ष हो गया 2020 में एक करोड़ का, यानी 143 करोड़ का। फाइनेंशियल ईयर 2021 में अगर देखते हैं तो 190 करोड़ का हो गए टोटल इनकम। इस प्रकार से अगर साल दर साल देखते हैं तो बढ़िया ग्रोथ दिखाई दे रही है। वहीं पे अगर हम सीधे नीचे आ जाते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में, तो 2019 में जो था 19 करोड़ के आसपास, अगले वर्ष बढ़ के हो गया 20 करोड़ का, और उसके अगले वर्ष यानी फाइनेंशियल 2021 में हो गया 29 करोड़ का। तो यानी कि टोटल इनकम में, सेल्स वगैरह में बढ़ोतरी देखी गई। उसी प्रोपोर्शन में अगर हम देखते हैं तो प्रॉफिट भी ठीक ठाक निकल के आ रहा है और साल दर साल बढ़ोतरी देखी जा रही है। तो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस भी इस कंपनी की काफ़ी अच्छी खासी है। जनरली आपने ऐसे देखा होगा कि बहुत सारे आईपीओज आते हैं जो पिछले कुछ वर्षों में जो है उनकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस स्लोली ग्रोथ रहती है, लेकिन अचानक IPO के ठीक पहले वाले फाइनेंशियल ईयर में या पहले क्वार्टर में भयानक मुनाफा दिखाते हैं। तो वो थोड़ा सा एक तरीके से वो जानबूझ के दिखाते हैं ताकि इन्वेस्टर जो है इस चीज़ को ले सकें सीरियसली, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये कंपनी के जो फाइनेंशियल्स अगर देखें, सेल्स ग्रोथ या प्रॉफिट ग्रोथ मुझे ठीक लगी, इसमें किसी प्रकार का बहुत बढ़ा चढ़ा के नहीं दिखाया गया है। ओपनिंग डेट जैसा कि हमने बताया आज है एक नवंबर को और तीन को क्लोज हो जाएगा। 10 से 5 के बीच में आप अपने Demat अकाउंट में आवेदन कर सकते हैं। अगर आपका Demat अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स है, आप CLICK करेंगे आपका मोबाइल से ही फटाफट अकाउंट ओपन हो जाएगा और उसके बाद आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, आप चाहे PayTM MONEY में कर सकते हैं, UPSTOX, Zerodha, ANGEL BROKING, India Infoline, इन सब में कर सकते हैं। इशू टाइप है बुक बिल्ड इशू है, मेन बोर्ड का IPO है। फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर के हिसाब से और IPO प्राइस रखा गया है 161 टू 163 प्राइस बैंड है और market लॉट है 90 शेयर का, यानी कि 90 शेयर्स मिनिमम आपको जो है इसके लिए आवेदन करना ही होगा। और दोनों एक्सचेंजेस पे लिस्टिंग हो रही है बीएसई और एनएसई पे। इशू का जो साइज़ है आप देखेंगे तो 125 करोड़ रुपए ये रेस करना चाहते हैं, यानी कि छिहत्तर लाख पंचानवे हज़ार शेयर्स जो है इशू कर रहे हैं। जो बेसिस ऑफ अलॉटमेंट डेट है वो है 10 नवंबर। फंड जिनको नहीं मिला वापस आ जाएगा, वो 11 नवंबर की तारीख होगी। और शेयर्स जो है Demat अकाउंट में आ जाएंगे वो होगी 12 तारीख। और IPO की जो लिस्टिंग है वो 15 तारीख। एक लॉट के लिए अगर आवेदन करते हैं 90 शेयर्स के लिए तो चौदह हज़ार छः सौ सत्तर रुपये आपको लगाने पड़ेंगे। उसके बाद अगर आप मान लीजिए कोई दो लॉट अप्लाई करना चाहता है, 3, 4, 5, 6, 7, मैक्सिमम 13 तक कर सकता है और उसी हिसाब से आप अमाउंट भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। कंपनी की जो शुरुआत हुई थी 1989 में, यानी करीब 30 वर्ष हो चुके हैं कंपनी को, 30 वर्ष पुरानी कंपनी है। और जिस प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं मुझे लगता है कि इसमें आवेदन आप चाहें तो कर सकते हैं। आप भी अपनी स्टडी कीजिएगा, इनकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you for watching this video friends.